मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे। Welcome to study with sumita। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से top thirty GK GS question Indian geography के लेकर आई हूँ, जो कि सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, मतलब बार-बार परीक्षा में पूछे गए हैं। ठीक है, तो आज क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी और पूरी आशा करूँगी कि आप मेरी रिक्वेस्ट को स्वीकार करेंगे। ठीक है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मैंने न्यू चैनल खोला है, ये मेरा ब्लॉग चैनल है, इस पर मैं डेली ब्लॉग डालती हूँ और ये वन वीक करीब हो गया है मेरे को इसे खोले हुए। तो आप लोगों से बस एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस चैनल पर जाकर मुझे फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट से। और इस पर मैं डेली ब्लॉग डालती हूँ क्योंकि इस पर टीचिंग ब्लॉग मेरे नहीं आते हैं, सिर्फ मेरी डेली रूटीन के आते हैं और जो भी मैं घर पे करती हूँ वो सब इस पर शेयर करती हूँ। तो आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है, आप इसको भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए जाकर। ठीक है, और जो भी लोग सब्सक्राइब करें तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा कि आपने सब्सक्राइब कर लिया है। ठीक है, तो जल्दी से इस चैनल को भी मेरे ग्रो करा दीजिए, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं आज के क्वेश्चंस पे। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत किस राज्य में मानसून सबसे पहले पहुंचाता है? ठीक है, तो वह पहुंचाता है केरल राज्य में। वर्षा की मात्रा निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? वायुमंडल में नमी पर। जितनी वायुमंडल में नमी होगी उतनी ही भारी वर्षा होगी। ठीक है, हरियाली योजना संबंधित है, किससे संबंधित है? हरियाली से याद रखिएगा, जल, जल से ही हरियाली होती है, तो फिर जल प्रबंधन से संबंधित है। भारत के किस क्षेत्र में शीतकाल में वर्षा होती है? तो वह होती है उत्तर पश्चिम में। सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं आपके पश्चिम घाट में। ओके, आगे बढ़ते हैं। किस राज्य में सागवान वन पाया जाता है? तो वह पाया जाता है मध्य प्रदेश में। भारत में अति सघन वनों का सर्वाधिक क्षेत्र जो है, सबसे अधिक क्षेत्र जो है किस राज्य में है? तो वह आपके अरुणाचल प्रदेश में है। कौन सा वृक्ष कभी सामाजिक वानिकी में जो है, सामाजिक वानिकी यानी समाज के लिए जो वनों में जो था लोकप्रिय था, पर अब एक पारिस्थितिक आतंकवादी माना जाता है, यानी एक तरीके से शत्रु माना जाता है समाज के लिए, तो वह कौन सा वन है? तो वही कौन सा पेड़ है? वह है आपका यूकेलिप्टस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नीलगिरी की मेघ बकरियां, ठीक है, मेघ है, ठीक है, मेघ बकरियां कहाँ पाई जाती हैं? तो ये पाई जाती हैं इरामीकुलम राष्ट्रीय पार्क में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन।
सागौन तथा साल किसके उत्पाद हैं? तो ये हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क और पतझड़ी वन के उत्पाद हैं। भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो वह है आपकी जलोढ़ मृदा, ठीक है। जो भाई जल में जो मृदा रहती है, जल में भीगी हुई, वह सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है, उसमें नमी बहुत होती है ना, इस वजह से। गंगा घाटी में बांगड़ मिट्टी पाई जाती है, तो वहाँ कैसे पाई जाती है? ये बाढ़ की वर्तमान सीमाओं से ऊपर होती है, ठीक है। लेटराइट मिट्टी मिलती है, कहाँ पर मिलती है? ये महाराष्ट्र में मिलती है, ओके। थोड़ी चिकनी चिकनी सी होती है ये। भारत में सबसे अधिक क्षारीय क्षेत्र कहाँ पाया जाता है? तो क्षारीय क्षेत्र सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश राज्य में पाया जाता है। भारतीय मृदा में भी सूक्ष्म तत्व, यहाँ पे सूक्ष्म है, ये गलत टाइप हो गया है, <clears throat> ठीक है। सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी होती है, वह किसकी में है? जस्ता में है, ओके। चलिए, कोटेश्वर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो वह भागीरथी नदी पर बनाया गया है। <clears throat> गोविंद बल्लभ पंत सागर जलाशय कहाँ स्थित है? तो ये आपके उत्तर प्रदेश में स्थित है। भारत के किस राज्य में नागार्जुन सागर परियोजना है? तो वह आपके आंध्र प्रदेश में है। मीठे पानी की कल्पसर परियोजना कहाँ पे अवस्थित है? तो यह आपके गुजरात में स्थित है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणजीत सागर बांध अवस्थित है, कहाँ पर अवस्थित है? रावी नदी पर अवस्थित है। देखिए, अगर आप लोगों को क्वेश्चन, मैं आपके लिए बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आ रही हूँ, पर आप लोगों से एक शिकायत है, आप लोग ना ही कमेंट करते हैं और ना ही लाइक करते हैं। देखिए, लाइक और कमेंट में आपका तो कुछ नहीं जाएगा, पर मुझको थोड़ा अच्छा लगेगा क्योंकि मैं मेहनत कर रही हूँ, तो फिर मुझे लगेगा कि आ, मैं थोड़ी सी मोटिवेट हो जाऊँगी, मुझे भी अच्छा फील होगा कि मैं जो मेहनत कर रही हूँ वो आप लोगों को पसंद आ रही है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और कमेंट में बताइए करिए कि क्वेश्चन आपको कैसे लग रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> भारत में सबसे अधिक कोयला भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो वह पाए जाते हैं आपके झारखंड में। भारत में सर्वाधिक अभ्रक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो वह आपका मध्य प्रदेश। सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर, ठीक है, जो सफ़ेद वाला पत्थर होता है ना संगमरमर, तो सबसे अच्छी किस्म का कहाँ पाया जाता है? तो वह पाया जाता है मकराना में। जादूगुड़ा प्रसिद्ध किसके लिए है? ये यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। भारत किस खनिज के उत्पादन में आत्मनिर्भर है? ठीक है, तो ग्रेफाइट।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, भारत में तीन संसाधन वाला एकमात्र राज्य है, तो कौन सा है? वह है आपका छत्तीसगढ़। भारत का खनिज भंडार किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है छोटा नागपुर का पठार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिप्सम प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, कहाँ पर है? राजस्थान में। कलपक्कम प्रसिद्ध है, तो कलपक्कम प्रसिद्ध किसके लिए है? तो ये है परमाणु शक्ति संयंत्र के लिए। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है, तो कौन सा है आपका? थोरियम।